प्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ छः, Sanskrit में पाठ छः, सर्वनाम शब्दा। आगे पढ़ते हैं। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे एषः, एसा, एतत्, सः, असो आदि। बच्चों, संज्ञा के स्थान पर संज्ञा किसे कहते हैं? किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। तो जहाँ पर हम नाम की जगह पर एषा एषा, एतत् का प्रयोग करते हैं, वहाँ पर हम क्या कहेंगे? सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करेंगे। ठीक है? संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम शब्द कौन से हैं? एषा, एसा, एतत्, सह, असो आदि। ये क्या है? सर्वनाम शब्द हैं। ये किसके लिए प्रयोग किए जाते हैं? यह के लिए, वह के लिए जो प्रयोग किए जाते हैं वह सर्वनाम शब्द होते हैं, क्योंकि वह नाम की जगह आते हैं। अब देखिए, अदस, अशो, असो, अधा तथा तद, सह, सा, तत् सर्वनाम शब्द वह के लिए प्रयोग किए जाते हैं। इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग ऐसे संज्ञा शब्दों के लिए किया जाता है जो बोलने वाले वक्ता से दूर हों। इसके उदाहरण आगे दिए गए हैं। इदम, अयम, इदम, अयम, इयम, इदम तथा एतत्, एषः, एसा, एतत् सर्वनाम शब्द यह के लिए प्रयोग किए जाते हैं। इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग ऐसे संज्ञा शब्दों के लिए किया जाता है जो बोलने वाले वक्ता के निकट हो, जो बोल रहा है उसके निकट हो, क्योंकि यह यह के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब है हिंदी में यह तथा वह सर्वनाम शब्दों का प्रयोग दोनों लिंगों में समान होता है। यह और यह और वह स्त्रीलिंग पुल्लिंग में दोनों रूप से समान होता है। अगर हम कहेंगे यह लड़की, यह लड़का, वह लड़की, वह लड़का, तो यहाँ पर क्या हो रहा है? यह तथा वह सर्वनाम शब्दों का प्रयोग दोनों लिंगों में समान रूप से हो रहा है। लेकिन Sanskrit में पुल्लिंग के लिए यह की Sanskrit एषा व अयम तथा वह के लिए अशो व सह होती है। स्त्रीलिंग में यह की Sanskrit एषा व इयम तथा वह के लिए सा व अशो। नपुंसकलिंग में यह की Sanskrit एतत् व इदम तथा वह के लिए Sanskrit अधः तथा तत् होती है। ठीक है? यह और वह के लिए Sanskrit के शब्द अलग अलग होते हैं और उन पर भी स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग के लिए अलग अलग शब्द आते हैं। तो इसके उदाहरण देखते हैं हम आगे। देखिए, एषः गजः, यह हाथी। यहाँ पर पुल्लिंग है, पुल्लिंग शब्द है गजः। तो जब हम पुल्लिंग शब्द के लिए यह लिख रहे हैं तो यहाँ पर क्या आएगा? एषः। एषा चटका। चटका क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है। एषा चटका, यह चिड़िया। तो जब हम स्त्रीलिंग शब्द के लिए यह लिख रहे हैं तो यहाँ पर यह के लिए क्या आएगा? एषा। एतत् पुस्तकम। पुस्तकम क्या है? नपुंसक लिंग शब्द। एतत् पुस्तकम, यह पुस्तक। तो जब हम नपुंसक लिंग शब्द के लिए यह लिख रहे हैं तो क्या आएगा? एतत्। अब आगे देखिए इसके उदाहरण। पुल्लिंग। अयम बालकः। अयम का अर्थ भी क्या होता है? यह। अयम बालकः, यह बालक पुल्लिंग शब्द है। पुल्लिंग के लिए जब हम यह लिख रहे हैं तो क्या आएगा? अयम। इयम बालिका, स्त्रीलिंग। इयम का अर्थ भी होता है यह, लेकिन जब हम स्त्रीलिंग शब्द के लिए यह लिख रहे हैं तो क्या आएगा? इयम बालिका, यह लड़की। आगे है नपुंसकलिंग इदम आम्रम, यह आम। आम्रम क्या है? नपुंसकलिंग शब्द है। और जब हम नपुंसकलिंग शब्द के लिए यह लिखेंगे तो क्या आएगा? इदम। आगे के उदाहरण देखिए। सह रजकः, वह धोबी। अब ये क्या है? सह, वह यानी कि दूर। यहाँ पर क्या था? अयम, यह नज़दीक यानी कि बोलने वाले वक्ता के नज़दीक। अब ये दोनों एकदम नज़दीक हैं। यह, इयम, इदम, ये क्या है? सारे बोलने वाले वक्ता के पास हैं, नज़दीक हैं। लेकिन जब यहाँ पर हम सह, शा, तत् पढ़ेंगे तो ये क्या है? बोलने वाले वक्ता से दूर हैं। स यानी कि वह, सह रजकः, वह धोबी। तो यहाँ पर पुल्लिंग शब्द है। धोबी क्या है? पुल्लिंग शब्द है। तो यहाँ पर वह के लिए क्या आएगा? सह। सा मचिका, वह मक्खी।
पुल्लिंग शब्द है मच्छिका, वह मक्खी। तो यहाँ पर जब हम स्त्रीलिंग शब्द के लिए सा मच्छिका स्त्रीलिंग शब्द है तो जब हम स्त्रीलिंग के लिए वह लिखेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा? सा। सा मच्छिका, वह मक्खी। तत् कंदुकम, वह गेंद। कंदुकम क्या है? नपुंसक लिंग का शब्द है। तो जब हम नपुंसक लिंग के लिए वह लिखेंगे तो क्या आएगा? तत्। आगे के उदाहरण देखते हैं। अशोक कृषकः, वह किसान। असो का क्या अर्थ भी होता है? असो का अर्थ भी होता है वह। वह किसान पुल्लिंग शब्द है, कृषका पुल्लिंग शब्द है। तो जब हम पुल्लिंग शब्द के लिए वह लिखेंगे तो यहाँ पर भी क्या आएगा? अशो। असो शिक्षिका, असो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों में एक समान आता है। तो असो शिक्षिका, वह अध्यापिका। अध पुष्पम, वह फूल। अधः, अधा पुष्पम, वह फूल। पुष्पम क्या है? नपुंसकलिंग शब्द है। तो अधा का अर्थ वह होता है, लेकिन कहाँ पर प्रयोग किया जाता है? जहाँ पर नपुंसकलिंग शब्द हो। जहाँ पर नपुंसकलिंग शब्द के लिए हमें वह लिखना है, वहाँ पे अधा आएगा या तत् आएगा या इदम आएगा। ठीक है, अब आप इस पाठ को अच्छे से समझिए, दोहराइए। अगली बार मैं आपको इसका अभ्यास कार्य करवाऊंगी।